हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? And welcome to another video. So आज हम देखेंगे कि how to reverse a singly link list. So काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी पूछा जाने वाला है और मेनली जो कोडिंग राउंड्स होते हैं आपके कंपनीज़ के, तो उसमें linked list के क्वेश्चन में काफ़ी आने के चांसेस होते हैं इसके reverse, how to reverse a singly link list. So आइए देखते हैं कि कैसे सॉल्व करते हैं और काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये भी। सो मेनली आपको लॉजिक पकड़ना होता है। सो सिंटैक्स सिमेंटिक्स पे अगर आपकी कमांड अच्छी है और अगर so only after that the thing which remains is the logic. So आपको लॉजिक के बारे में, सो लॉजिक का तो मैं आपको बता ही रहा हूँ। सो ध्यान से वीडियो को देखें और मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों में ज़रूर इसको शेयर करें, so that they can also prepare and learn from this video. So आइए वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। नाउ ये हमारे पास, ये मैंने एग्जांपल, ये कोड स्निपेट मैंने पहले ही लिख दिया है और यहाँ पे ये गलती हो गई, मेन होना चाहिए <laughs> तो इस पर ध्यान मत देना, लॉजिक ज़रूरी है, ठीक है। सबसे पहले समझते हैं कि आपका इनपुट किस तरीके से होगा और जो आपका आउटपुट है वो क्या एक्सपेक्टेड है। सो इनपुट है आपकी एक singly linked list इस तरीके से 2 10 5 6 3, और जो आपका आउटपुट होना चाहिए वो इसको रिवर्स कर देना है। जो इस linked list है ना, इसमें जितने लिंक्स हैं उनको रिवर्स कर देना है। मतलब इस वाले, इस वाले लिंक को इस तरीके से, इस वाले को ऐसे। सो फाइनली होना क्या चाहिए कि जो भी आप स्टार्ट करें तो 3 हेड पे होना चाहिए, 6 उसके बाद 5 10 then 2, 2 should be at end which is starting of the input. So 2 should be the end of the output, end of the linked list in the output. So so major आपको आ, हर एक लिंक को रिवर्स करते चलना है। सो, इसके लिए हम एक आ, दो तरीके मैं आपको इसी वीडियो में फटाफट से बता दूंगा। आ, दो तरीके बता दूंगा। पहला जो तरीका होगा बिल्कुल simple order of n complexity का, और जो आपकी ऑक्सिलरी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगी उसकी वो होगी ऑर्डर ऑफ 1। सो जो दूसरा तरीका है, आ, पहला तरीका है यूजिंग पॉइंट, थ्री पॉइंटर्स, और जो दूसरा तरीका होगा वो होगा यूजिंग स्टैक। सो स्टैक काफ़ी क्वेश्चंस में हमें हेल्पफुल होता है। सो इसको भी देख लेंगे कि किस तरीके से सॉल्व करना है। तो स्टैक वाले तरीके में बेशक से जो हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी रहेगी वो रहेगी ऑर्डर ऑफ, ऑर्डर ऑफ एन, और बट स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी उसमें ऑर्डर ऑफ एन है, जबकि थ्री पॉइंटर कॉन्सेप्ट में ऑर्डर ऑफ 1 है। सो सबसे पहले इसके अंदर अ, अ, तीन पॉइंटर्स को ले लेना है। सो जो पहला पॉइंटर होगा आपका वो होगा previous, then you will take current and then next pointer. So आपने थ्री पॉइंटर्स ले लेने, जैसे कि इस लाइन नंबर वन में, ठीक है, करंट प्रीवियस नेक्स्ट, ओके। उसके बाद इनकी इनिशियलाइजेशन करनी है, देखो इनिशियलाइजेशन करनी है, ठीक है। इनिशियलाइजेशन में क्या करना है आपको, प्रीवियस को नल पे सेट करना है। इस, इस कहने का मतलब ये है, ये एक डमी एग्जांपल दे देता हूँ मैं आपको। जो इनिशियलाइजेशन होगी वो प्रीवियस बिल्कुल यहाँ पे होगा, और जो आपकी करंट नोड होगी वो होगी हेड पे, और जो नेक्स्ट नोड होगी वो उसके नेक्स्ट पे होगी। आ, ये सिंपल सी इनिशियलाइजेशन आपको करनी है। सो, आप लूप में देखोगे कि जो नेक्स्ट पॉइंटर की जो असाइनमेंट है वो वाइल लूप के अंदर करी हुई है। सो, जो मुद्दे की बात है वो जो आपको समझनी है वो है यही है कि प्रीवियस को आप यहाँ पे इनिशियलाइज कर दो, करंट को हेड से और नेक्स्ट को उसके नेक्स्ट से, ठीक है। अब उसके बाद आपको सिंपली कुछ नहीं करना होता, जो ये दोनों नोड्स होती है ना, ये दोनों, ये देखो इस तरीके से ये लिंक होगा, ठीक है, ऐसा कुछ होगा। नाउ आपको करना क्या होता है, जो करंट और प्रीवियस के बीच, करंट एंड प्रीवियस के बीच जो लिंकिंग होती है उसको रिवर्स कर देना होता है बेसिकली। यहाँ पे देखो आपको करना ही है कि जो करंट का नेक्स्ट है ना उसको प्रीवियस को पॉइंट करा देना है। ये देखो ये जो लाइन है, ये टू, ये वन, ये थ्री और ये फोर, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें। सो इनिशियलाइजेशन में क्या हुआ, आपने इनिशियलाइजेशन प्रीवियस को नल से कर दिया, करंट को हेड पे डाल दिया और नेक्स्ट को उसके नेक्स्ट पे। सो, सबसे पहले आपने क्या देखा, हमने करंट पॉइंटर के जो लिंक था, जो करंट पॉइंटर का लिंक था ये, ये अब यहाँ पे पॉइंट कर रहा है, हमने इसको हटा दिया, ये लिंक ब्रेक हो चुका है, अब ये पॉइंट कर रहा है प्रीवियस को जो कि था नल हमारा, ठीक है। नाउ ये लिंक तो ब्रेक हो चुका है, अब इस यहाँ पे कुछ नहीं है, नेक्स्ट हमारा यहाँ पे बैठा हुआ था। अब हमें क्या था, जो आप इसकी थर्ड लाइन देख रहे हो, थर्ड लाइन में कुछ नहीं है, प्रीवियस को हमने अपडेट कर दिया, मतलब अब हमें नेक्स्ट स्टेप पे आगे बढ़ना है ना, तो नेक्स्ट स्टेप पे ये सबको एक एक स्टेप आगे बढ़ाना पड़ेगा हमको, तो प्रीवियस को हमने यहाँ पे धकेल दिया, प्रीवियस इक्वल टू करंट, ये देखो प्रीवियस इक्वल टू करंट, ठीक है, प्रीवियस यहाँ पे आ गया। अब हमें बारी है करंट की, करंट को अपडेट करना है। ये देखो ये वाली line current equal to next P T R. So जो हमारा जो ये थर्ड पॉइंटर है ना आपका, जो नेक्स्ट पी टी आर है, इस पॉइंटर का सिर्फ ये एक ही काम है, ओनली वन, कि जब हमारा ये वाला लिंक, जो ये वाला लिंक ब्रेक हो जाता है ना, ये वाला लिंक जो ब्रेक होता है, इसके बाद करंट से हम नेक्स्ट नोड पर रीच नहीं कर सकते। सो हमारा जो ये वाला लिंक है ये लॉस्ट हो जाता है। तो जब भी हमें करंट को आगे बढ़ाना होगा इसके ऊपर यहाँ पे, क्योंकि नेक्स्ट इटरेशन में क्या होगा, जब इस इटरेशन में तो हमारा जो काम था हमने कर दिया, हमने लिंक को रिवर्स कर दिया। नेक्स्ट इटरेशन में क्या होगा कि तीनों को एक एक कदम आगे बढ़ाना पड़ेगा, एक एक कदम इधर इधर इधर, इस तरीके से एक एक कदम तीनों को आगे बढ़ाना होगा। सो, उसी चीज़ के लिए होता क्या है कि ये वाला जब हमारे पास लिंक होगा ही नहीं तो करंट को आगे कैसे बढ़ाएंगे। सो, इसीलिए नेक्स्ट उस पर आ, जो करंट, जो करंट का नेक्स्ट है ना, वो नेक्स्ट पॉइंटर उस पर बैठा होता है और उसी चीज़ को प्रिजर्व करता है ये। जब भी ये लिंक ब्रेक हो जाएगा तो हमें कोई टेंशन नहीं है, हम जस्ट ये बोलेंगे कि current equal to next P T R, that's it. So जो हमारा करंट है वो यहाँ आ जाएगा और नेक्स्ट पी टी आर तो अगले इटरेशन में अपडेट होएगा। तो वो अपडेट होके क्या होता है, देखो यहाँ देखो next P T R equal to current to the next, next P T R होगा यहाँ पे, करंट का नेक्स्ट कौन है ये। सो ये काफ़ी मैस्ड अप हो गया है। तो बेसिकली ये ही। सो अब हम, अ, एक छोटे से उस पर इसको सिमुलेट करके मैं बता देता हूँ आपको किस तरीके से ये होता है, ठीक है। नाउ अब मैं आपको ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगा, बस खाली सिमुलेट करके बताता जाऊंगा। आप ये वाले स्टेप्स को फॉलो करते जाना और आपको समझ में आ जाएगा कि हुआ क्या है। तो सो इनिश सबसे पहला स्टेप इनिशियलाइजेशन, इनिट। इनिशियलाइजेशन क्या था, प्रीवियस को यहाँ डाला, करंट को यहाँ डाला और नेक्स्ट को यहाँ डाला। नाउ जो दूसरा स्टेप क्या होता है कि हम करंट और प्रीवियस, करंट को प्रीवियस पे पॉइंट करने लग जाते हैं। मतलब ये जो करंट का जो नेक्स्ट होता है ना, करंट का नेक्स्ट इसको पॉइंट करने लग जाता है प्रीवियस को, ठीक है। ये हमारा लिंक हमने ब्रेक कर दिया। जैसे ही ये स्टेप पूरा हुआ हमने तीनों को एक एक स्टेप आगे बढ़ा देना है। प्रीवियस आ जाएगा हमारा यहाँ पर, यहाँ पे आपका आ जाएगा करंट और उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा यहाँ पर। और आपको पता है कि करंट यहाँ किस तरीके से आया नेक्स्ट की मदद से, ठीक है। ये लिंक तो ब्रेक हो चुका है। अब, अब दोबारा आपने क्या देखा है, करंट का जो नेक्स्ट है, करंट का नेक्स्ट ये है, ये क्या करेगा, प्रीवियस को पॉइंट करेगा। प्रीवियस को पॉइंट करेगा तो ये चला गया हमारा। फिर उसके बाद हम सबको अपडेट करेंगे, previous current next, okay. Now current next will point to the previous. Current next क्या है, ये प्रीवियस नोड कौन सी है, ये हमारी, इसको पॉइंट करेगा तो ये लिंक भी गया और सबको अपडेट कर दिया। यहाँ पे आ गया प्रीवियस, यहाँ पे आ गया करंट और ये हो गया आपका नेक्स्ट। और ये ध्यान रखना लूप कब तक चलेगा, while current pointer is not equivalent to null, ठीक है। नाउ अब आप देखो करंट का नेक्स्ट मतलब ये प्रीवियस को पॉइंट करेगा, प्रीवियस नोड को पॉइंट करेगा। तो ये लिंक गया, ये लिंक जाते ही सबको एक एक स्टेप आगे बढ़ा दो, previous, current and next. Okay, now उसके जैसे ही हमने ये अपडेशन करी, करंट का नेक्स्ट, जो करंट का नेक्स्ट था अभी फ़िलहाल नल को पॉइंट कर रहा था, ये किसको पॉइंट करेगा, प्रीवियस को, इसको नहीं करेगा पॉइंट, ठीक है। अब जैसे ही हमने ये लिंकिंग कर दिया, अपडेशन कर दिया, तो एक एक स्टेप सबको आगे बढ़ाने का। तो प्रीवियस यहाँ पे आया, यहाँ पे आपका आ गया करंट और नेक्स्ट। नाउ ये जो स्टेप है, अगर इस स्टेप को अगर हम लिखने लगें कि, अ, next equal to current next, यहाँ पे हमें सेगमेंटेशन फॉल्ट हो जाएगा। तो उसी चीज़ को बचाने के लिए यहाँ देखो, जो ये लाइन नंबर वन था ना, लाइन नंबर का वन का सिग्निफिकेंस ये है कि जब हम करंट पॉइंटर पे होंगे तो हम चेक करेंगे कि करंट पॉइंटर नल है कि नहीं। यहाँ पे देखो, तभी हम इसको अपडेट करते हैं नेक्स्ट पॉइंटर को, जो हमारा ये नेक्स्ट पॉइंटर है ना, next pointer equal to current to the next. हम नेक्स्ट पॉइंटर को यहाँ पे जब ही लेके आते हैं जब ये नल नहीं होता। अगर ये नल होता और फिर अगर आप ऐसे लिखो, लिख दो ये वाली लाइन तो, तो सेगमेंटेशन फॉल्ट आ जाएगा आपको। इसीलिए इसको अंदर यहाँ पे डाला हुआ है, पहले अपडेट करते हैं। अब समझ में आया, यहाँ पे अपडेट करोगे ना तो यहाँ पे अपडेट करोगे तो किस तरीके से लिखना पड़ेगा आपको, समझो इस चीज़ को। Next P T R is equals to current next, ठीक है। अब अगर ये फिफ्थ पे लिखा होता, ये फिफ्थ पे लिखा होता, ये लाइन फिफ्थ पे होती और ये वन नहीं होता, तो जो नेक्स्ट पॉइंटर है current to the next, current क्या है फिलहाल नल, और नल का जो नेक्स्ट है ना वो आपको सेगमेंटेशन फॉल्ट दे देगा, क्योंकि नल कोई एड्रेस थोड़ी होता है, उसका नेक्स्ट कहाँ से आएगा, जब कोई डेटा ही, Data Structure ही नहीं है तो उसका नेक्स्ट अंदर कोई एलिमेंट कहाँ से मिलेगा। तो this is segmentation fault. So इससे बचने के लिए हमने इसको इनिशियल में डाला है। सो इसलिए मैंने आपको शुरू में नहीं बताया था ये चीज़, अब इस, अभी आपको समझ में आ जानी चाहिए, ठीक है। सो, इस तरीके से आप, अ, एक linked list को रिवर्स कर सकते हो। सो, जो आपका फाइनल एंड आउटपुट होगा वो कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है। और जो आपके रिटर्न स्टेटमेंट है ना यहाँ पे, ये देखो, आप इसको रिटर्न स्टेटमेंट लगा लो या फिर हेड पॉइंटर है जो उसको आप अपडेट कर रहे हो, तो हेड पॉइंटर को आपने, आपने ये देखा होगा कि जो आखिरी स्टेप था, वीडियो को रिवाइंड करके भी देख लेना, जो यहाँ पे था, यहाँ पे क्या था, करंट यहाँ पर थी नल को पॉइंट कर रही थी और ये प्रीवियस नोड यहाँ पे थी, ठीक है, आखिरी में। और यहीं पे लूप एंड हो जाता है, नेक्स्ट की बारी ही नहीं आती अपडेशन की, तो यहीं पे ही लूप ब्रेक हो जाता है। जैसे ही करंट नल होता है तो प्रीवियस हमारा आखिरी नोड को पॉइंट कर रहा होता है, तो जो हमारा नया हेड होगा ना, हेड होगा, हेड एड्रेस होगा, ये लिखा है ना, उसको हमने प्रीवियस पॉइंटर डाल दिया उसके अंदर। तो जो हमारा नया हेड है, this is our new head. So हमने हेड को अपडेट कर दिया और हम लूप, लूप और फंक्शन के एग्जीक्यूशन कंप्लीट करके बाहर आ गए। तो ये सिंपल सा फंडा था इस पूरे रिवर्सिंग द linked list के बिहाइंड।